कैंट पुलिस ने लगबग एक लाग रुपे के 800 मीटर चोरी के सरकारी विद्यूत केवल के साथ अभ्यूत को गिरिस्तार किया है पुलिस लाइन के सभागार में घटना का खुलासा करते हुए सीयो कैंट ने बताया कि कैंट थाना परभारी द्वारा गुरुवार के रातरी में रानी डिहा छेतर में चेकिंग के दौरान मुख्बिर की सूजना पर एक बाई को रोकर पूछ ताच की गई तो उस पर अंडर ग्राउंड में इस्तमाल होने वाला 800 मीटर विद्ध केवल बरामद हुआ ग्रिफतार अब्यूट की पहचान अजय कुमार निशाद, पुत्र गामा निशाद, निवासी गराम जंगल सिकरी, थाना खोरा बार के रूप में हुई जिसको ग्रिफतार करने में चोकी परभारी महेश मिश्रा, उपनिरी चक सुनिल कुमार सिंग, कांस्टेबिल रमा कांत यादो, श्याम बहादूर यादो मौझूद रहे इस समन्द में को रखबून निश से बात करते हुए सियो केंट सुमें शुक लाने का कल रात में ठाना कैंट की पुलिस के दोरा एक सोचना मिली जिसमें एक डीसेल पगड़ी गए जिसमें 800 मीटर केबिल थी जो बिजली विवा की केबिल थी और अंडर गौंट जो केबिल डाली जा रही वो केबिल थी उसमें पता चला जो उसका ड्राइवर था वही ट्रक मालिक था यह बाद में पता चला कि एक सिसनाथ नाम का बेकत है जो बिहार का रहने वाला है यूपी में कई जगा ठेका ले इसे बेक को पकड़ा गया इसने बाद बुली है तो इसे सरती अपक की जा रही तो बिजली वहा खोची जा में अधिकारी जो इसमें अधिकारी कम्चारी मिले हों गे उनकी भी पर्थाल की जा रही है उनके विरुदुभी करवाई की जाएगे आठ सो मीटर है कंदम डेड़ लाग रुपई इसकी कीमत है साथी सरकारी धन का एक सीधे सीधे दुरुपयोग है और यह जो चीज है यह सर्बार मार्केट में नहीं आना चाहिए जहां सेकर को ठेका लेता है तो जो जी स्टोर से आता हुआ पढ़ता है जो बचाओ काम हो पाएंगे सेजना दुपता मूलता भीहार का रहने वाला है लेकि इसमें यूपी में स्रावस्ती गोंडा इस तर जितने बिद्री के ठेके हैं वह देखता ठेके वो लिए रखा है इंड़ागों के बिद्री के बिद्री के कर दो